मैं इन चीज़ों को मानता भी हूँ और मैं इसलिए नहीं मानता कि हाँ, ये मेरे गेस्ट हैं या मेरे पॉडकास्ट पे है क्योंकि मैंने भी सेशन लिया है मुझे पता है भाई हील कराते समय ना आंखों से ना ऐसे टप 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 पानी निकलता है। सो, अगर आप लोग पॉडकास्ट देखते देखते यहाँ तक आ गए हो अभी एक पावरफुल मंत्रा आप हमारी प्यारी सी ऑडियंस के लिए सर मुझे आपसे एक पावरफुल मंत्रा चाहिए जिसको लोग चैंट करें या प्रैक्टिस करें या एक्सरसाइज करें ये आपकी ऑडियंस है।
जी सर, मैं ये मानता हूँ कि कलयुग के लिए विष्णु सहस्त्र नाम इससे बड़ा कोई पावरफुल मंत्र नहीं है। मैं जितनों को भी रेमेडीज दी, जितनों को भी हीलिंग दी है, मैं विष्णु सहस्त्रनाम जरूर बताया है। मुझे लगता है कि काफी सारी रेमेडीज में हो जाती हैं, मनी की, हेल्थ की, आपकी एनर्जी की। बस एक काम करना कि अपना रूटीन सही रखना, अपनी मानसिकता सही रखना। विष्णु सहस्त्रनाम के अंदर ना ऐसी एक ऊर्जा है जो मैंने खुद भी फील करी, मेरी फैमिली में फील करी है, जो आपकी लाइफ को ना पूरा बदल देगी। अगर आप चमत्कार कहते हो ना, मैंने चमत्कार होते देखे केवल इस मंत्र से। मैंने केवल ये मंत्र चला के रखा सर, मेरी खुद की लाइफ ऐसे चेंज हो गई।
हम्म।
पता नहीं इसमें क्या है, हजार नाम है विष्णु के। भीष्म जब जा रहे थे ना, तो उस वक्त ये चैंटिंग हुई थी,
ओके।
उन्होंने युधिष्ठिर को दिए थे ये हजार नाम, और वहां उनका मुंह से बना था। तो इसके अंदर ऊर्जा बहुत है। मेरा मानना है कि सर अगर किसी को कोई परेशानी है, कोई व्याधा है, कोई बाधी बाधा है, किसी प्रकार की बाधा है, Vishnu Sahasranama is the only thing. एक चीज और, मेडिटेशन बहुत जरूरी है। अगर अर्ली मॉर्निंग हो सके तो प्लीज अर्ली मॉर्निंग उठ के मेडिटेशन करें, चाहे फिर सो जाएं, आधा घंटा मेडिटेट कर लें, साढ़े तीन से साढ़े चार के बीच में। ये मिराकुलस टाइम पीरियड है, आपको अंदाजा भी नहीं आपकी लाइफ कितनी बेहतर हो जाएगी। कायदे से मेडिटेशन के बाद सोना नहीं चाहिए, आइडियली सोना नहीं चाहिए, ध्यान लग जब जाए तो सोना नहीं चाहिए, पर अगर नींद आए तो सो जाएं।
हम्म
अपने मन में ना एक शांति महसूस करेंगे, एक शक्ति महसूस करेंगे।
डन सर आपसे।